Hello everyone, thank you so much for joining me. आपको इस चैनल पे Skincare और मेकअप के रिलेटेड और प्रोडक्ट रिव्यूज़ के बारे में जो वीडियो है वो आपको मिलती रहेंगी। तो अगर आपने चैनल को सब्सक्राइब नहीं किया है तो प्लीज़ आप चैनल को सब्सक्राइब कर सकते हैं एंड बेल आइकन को भी हिट कर सकते हैं। तो आज का हमारा टॉपिक है कि आपके जो Blackheads हो जाते हैं आपके नोज़ पे, उसे आप कैसे रिमूव कर सकते हो। सबसे आसान और बेसिक जो हमारा तरीका है वो है नीडल की हेल्प से Blackheads को अपनी स्किन में से रिमूव करना आफ्टर एक्सफोलिएशन। आप जब भी स्क्रब करते हो देन उसके बाद आप Blackheads को रिमूव कर सकते हो, क्योंकि वो तब तक काफ़ी स्मूथ हो जाते हैं तो वो ईज़िली निकल जाते हैं। तो इसके अलावा आप बहुत से जो वेज़ है, तरीके हैं, उनसे भी आप Blackheads को रिमूव कर सकते हो। उसमें आपको दूसरा ऑप्शन है कि आप नोज़ स्ट्रिप्स आजकल मिल जाती हैं तो आप उसका यूज़ कर सकते हो, क्योंकि नीडल की हेल्प से जो Blackheads हैं वो काफ़ी पेनफुली रिमूव होते हैं। तो इसलिए आप जो नोज़ स्ट्रिप्स आती है Blackheads रिमूव करने की, तो आप उसे यूज़ कर सकते हो। ये आपको ऑनलाइन मिल जाएगी। NYBae की है ये रोज़ नो स्ट्रिप। इसमें फोर पैक्स आते हैं और ये बहुत ही अफोर्डेबल रेंज में आपको मिल जाती है। ये आपको हंड्रेड रुपीज़ के नीचे ही ये आपको मिल जाएगी। और इसमें Aloevera extract है और Rose Extract है, तो ये काफ़ी बेनिफिशियल होता है हमारी स्किन के लिए और ये अच्छे से आपके जो Blackheads है उसे रिमूव कर दे देता है और डीप क्लिनजिंग कर देता है और आपके जो डर्ट है और जो Extra oil है उसे भी रिमूव करने में ये काफ़ी हेल्प करता है। तो आप इसे यूज़ कर सकते हो, वीकली आप इसे यूज़ कर सकते हो। जब भी आपको लगे कि Blackheads हैं तब आप इसे यूज़ कर सकते हो। नीडल की हेल्प से आप उसे यूज़ कर सकते हो, लेकिन वो काफ़ी पेनफुल तरीका रहता है और काफ़ी ज़्यादा हार्श रेडनेस भी आपके नोज़ पे हो जाती है। तो इसकी वजह से ये आपको काफ़ी अच्छा रहेगा और इसे कोई भी टीनेजर भी यूज़ कर सकता है। इसका कोई भी हार्मफुल इफ़ेक्ट आपके स्किन पे नहीं होगा और ये काफ़ी अच्छा है और इसमें Rose Extract है तो आपकी जो स्किन है वो भी बैलेंस रहेगी। इसे आपको कैसे यूज़ करना है, सबसे पहले आपको वेट कर लेना है, क्लीन कर लेना है अपने नोज़ को। देन आपको स्ट्रिप को टेन टू फिफ्टीन मिनट्स आपके नोज़ पे ऐसे स्टेबल करके रख देना है। देन उसके बाद आपको स्ट्रिप को जो है वो आउटर एज से इसे रिमूव कर देना है। तब ये आपके जो नोज़ स्ट्रिप्स में जो आपके Blackheads हैं वो अच्छे से रिमूव हो जाएंगे। तो ऐसे करने से आपके जो नोज़ पे जो Blackheads रह जाते हैं वो इजी से रिमूव आप इसे कर सकते हो। आप इसे यूज़ करने के बाद Toner ज़रूर यूज़ कीजिएगा, क्योंकि जब हम Blackheads को रिमूव करते हैं तो हमारे जो पोर्स हैं वो काफ़ी ओपन हो जाते हैं। तो अगर हम Toner का यूज़ नहीं करते हैं तो उसमें फिर से डर्ट जो है वो इंक्लूड हो जाएगी, फिर से वो Blackheads हो जाएंगे, तो आपको इसका इसे करने का कोई फ़ायदा नहीं होगा। तो इसके लिए जब भी आप Blackheads रिमूव करें, चाहे स्ट्रिप से करें चाहे नीडल से करें, तो आपको जो Toner है वो ज़रूर यूज़ करना है और Moisturizer भी यूज़ करना है। आप मेरे इंस्टाग्राम पे भी मुझे फॉलो कर सकते हो।
इंस्टाग्राम आईडी आपके स्क्रीन पर मेंशन है। And thank you for watching.